कीबोर्ड के बटन अल्फ़ाबेटिकल सीरीज में क्यों नहीं होते हैं? Why are keyboard buttons not in alphabetical series? चलिए जानते हैं। दरअसल कीबोर्ड टाइपराइटर का बदला हुआ रूप है। टाइपराइटर को अठारह सौ अड़सठ में लैथम सोल्स ने बनाया था और शुरुआत में टाइपराइटर के बटन ABCD की सीरीज में होते थे, लेकिन इन बटनों की सहायता से टाइपिंग करना कठिन होता था। तो इन कठिनाइयों को कम करने के लिए कीबोर्ड में कई सारे बदलाव किए गए और सबसे पहले उन अक्षरों का चयन किया गया जो सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाए जाते थे। इसके बाद उन अक्षरों को उंगलियों के पहुंच के हिसाब से क्रम में लगाया गया। अठारह सौ तिहत्तर में सोल्स ने एक नए तरीके के बटनों वाले टाइपराइटर का निर्माण किया। इसी का नाम Q W E R T Y QWERTY रखा गया था और बाद में यह मॉडल सोल्स से रेमिंगटन एंड सन्स ने खरीद लिया और अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में रेमिंगटन ने कई और कीबोर्ड को बाजार में उतारा। और जैसे जैसे कंप्यूटर का विकास हुआ, लोगों के सहूलियत को देखते हुए कंप्यूटर में इसी कीबोर्ड को प्रयोग में लाया जाने लगा। हालांकि कंप्यूटर में प्रयोग होने वाले कीबोर्ड और टाइपराइटर में प्रयोग होने वाले बटनों में थोड़ा सा अंतर होता है। यही कारण है कि कीबोर्ड के बटन अल्फ़ाबेटिकल सीरीज में नहीं होते हैं।